हेलो एव्रीवन, मैसल रजस सिंग, वेलकम टो इंजिनेस अड़र, गैस फर्स्ट अफॉल उन सभी एस्परेंट्स को जो जेके सस्पी जेके एक्जामिनेशन को देने जा रहे हैं 27th को उन सभी के लिए best wishes हैं हमारी पूरी के पूरी टीम की तरफ से आपका एक्जामिनेशन जरूर अच्छा जाएगा आप सबने बहुत महनत करी है इस एक्जामिनेशन के लिए तो जितने भी एस्परेंट्स जो एक्जामिनेशन देने जा रहे हैं उनके लिए all the best और जो वीडियो इस वीडियो को देख रहे हैं जो एस्परेंट्स एक्जामिनेशन से पहले या फ पूरे को पूरे एग्जाम को कैसे आपको देना है क्या कै चीजिते हैं हमें ध्यान देनी होती है examination hall में जब भी आपके examination होते हैं तो हमें सबसे पहली चीज यह ध्यान लखने होती कि number of questions कितने है number of questions के बाद बाद आपको यह भी सोचना होता है कि कितना time allotted है उसके हिसाए सब्काइब गैट्स के लिए ने को 30 मिनट्स में अगर करने हों तो ये बात हमेशा अपने दिमाग में रखो कि इस तरीके से आपको पूरा-पूरा पेपर कपराकर करना है ऐसा मत सोचना कि एक पूरा लंबा सा टार्गेट रख लिया और उस टारगेट मुझे लास्ट में अचीव करना है अदर्वाइज आप आगे या पीछे हो जाओगे कुछ कोसंस आपके छूट जाएंगे और कहीं न कहीं disappointment होती है तो एक proper planning होनी चाहिए ये बात रही बात admit card और बागी की चीजों की वो आपने instruction में clearly पढ़ लिया होगा आप examination देने जा रहे हो यह इसलिए मैं बोलूँगा कि उनके छोटे मोटे formula भी देखते हो अगर आप तो तीन से चार पांच questions अगर उससे आ जाते हैं तो आपके लिए वो beneficial जरूर होगा guys one by one करके बात करता हूँ बड़ा ही short video के माध्यम से तुरन देखके आप उसको revise कर सकते जैसे देखिए आपको railway engineering, railway engineering में यहाँ पर उन्होंने topic लिख दिया history of railway यहाँ पर आपको कुछ देखने की जरूत नहीं है यहाँ पर आपको केवल और केवल क्या देखना है यहाँ पर पेवमेंट यहाँ पर लिखा है न गेजेज यूजेज आपको पता ही होगा आपने पढ़ा है तो इसको देख सकते हो types of rail types of rail creep welding fixtures and fastenings यहाँ पर types of rails देख लेना ठिक और यहाँ पर rail fixtures यहाँ से questions आप से पूछे जा सकते हैं classification यहाँ पर आगे लिखा हुआ है classification component बस यह दो तिन topic है इसको आप जल्दी सजल्दी आप देखके revise कर सकते हैं और वहाँ से आपको एकात questions जरूर मिलेंगे 100% मिलेंगे 10 marks का वेटेज है छोटा सा subject है इसको आप देख सकते हैं construction management, construction planning and management, cpm and pert से भी questions आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पर देखे इन्होंने पूरा का पूरा syllabus क्या दे रखा है उसमें साब क्या क्या चीज़ें अभी देख सकते हैं network diagram, cpm pert, cost optimization control, tender, depreciation, valuation और यहाँ पर सबसे important बात आती है tender, tendering, tenders कौन-कौन से होते हैं यह देख सकते हो आप ठीक, उसके बाद यहाँ पर measurement book, cash book यह अगर आपने नहीं पढ़ा है तो बस के वोले terms हैं, इनके बारे में थोड़ा बहुत आप पढ़ सकते हो, देख सकते हो, छोटे-छोटे points हैं, इसलिए बोल रहा हूँ कि जो आप एक घंटे में जितनी चीज़े cover कर सकते हो, अरली घंटे में सारी चीज़े cover कर सकते हो, लास्ट टाइम पर अगर यहाँ से 4-5 marks आपको मिल रहे हैं, तो यह आपके लिए बहुत ज़्यादा beneficial होंगे, method of estimation and types of estimate, types of estimate से questions आने पके हैं, types of estimate से chances बहुत ज़्यादा हैं, questions आपको examination में देखने को मिलेंगे, तो यह कुछ topics ह यहाँ पर आप देख सकते हो, tender, measurement book, cash book, उसके बाद आपका methods of estimation, types of estimation, यह आप देख सकते हो, ठीक है, इसके बाद एक दूसरा subject, तीसरा subject आपका RCC, यह तीन subject की ही बात करूँगा, जादे subject नहीं, केवल railway engineering, CPM and Pert, construction planning management जिसको बोला, और यहाँ पर RCC structure, RCC structure में concrete technology, यहाँ पर ingredients से questions आएगा ही आएगा, 100%, ingredients से questions यहाँ पर आएंगे, उसके बाद workability वगएरा तो यह आपने पढ़ा होगा, इसमें आपको बार बार last time पर कुछ पढ़ने की ज़रूत नहीं है, non destructive test के नाम या कौन से होते हैं, यहाँ पर याद कर लिजेगा, NTT के, उसके पूछा सकता है, और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, बाकी तो पूरे को पूरे concrete के concrete से, जो यहाँ पर terms लिखे हो है, concrete design, basic, working stress and limited state, यह सब आपको नहीं पढ़ना last time पर, analysis of ultimate load, member subjected to, flexure, shear, compression, torsons, यहाँ पर यह सब कुछ नहीं, revise करना है, यहाँ पर हाँ, देखिए, one way or two way slab, last मैं लिखाना, one way and two way slab, one way and two way slab के, criteria, codal provisions, formulas वगरा, आप देख सकते हो, ठीक है, लेकिन यहाँ पर जब भी आप RCC को revise किजिए, last time पर जो भी आपके पास time मिल रहा है, उसमें ingredients of concrete, water cement ratio की values जो होती है, वो और add mixtures, special concrete, यह सब सारे topic, छोटे छोटे topics हैं, जिसको आप पढ़ सकते हो, last time पर, last time पर revise कर सकते हैं, तो एक बार फिर से बोलूँगा, कि इन सभी points को आप जरूर cover कीजिए, जो points मैंने आपको discuss कियें, यहाँ पे पीछे भी, और यहाँ भी जो बताया, और overall आपका paper अच अच्छे से read करें carefully, आपका examination जरूर अच्छा जाएगा, और जो भी बच्चे हैं, जो examination देने जा रहे हैं, उन सभी ने दूसरा form भी fill किया होगा, no doubt मैं मानता हूँ कि कई बच्चों ने fill नहीं किया होगा, form fill करेंगे, जो अभी आपका recent vacancy आई हुई है, जही के लिए, त तो उस examination पर आपको लग जाना है, examination में देने के बाद बिलकुल भी आपको समय जाया नहीं करना है, जितने भी बच्चे है, examination देने के बाद आते हैं, exam center से, तो थोड़ा दिन एक दिन का time ले सकते हो, लेकिन उसके बाद आपको back to back, तुरंत अगले दिन से आपको लग जान है, preparation में, जल सकती विभाग में जो vacancies आई हुई है, उन examination को, इस से आपको बहुत अच्छा खासा idea भी लगेगा, और उस examination में आपको help भी मिलने वाली है, क्योंकि एक same environment में आप एक बार दे चुके हो, exam recently, और तुरंत उसके कुछ दिनों बाद, कुछ महिनों बाद उसका examination होगा, form feeling के बाद, कुछ महिनों बाद होगा, तो उस examination को भी आपको काईदे से अच्छे से देना है, ठीक है, guys, all the best, अच्छे से दो, बार बार यही बोल रहा हूं, और जितने भी new student हैं, जो अभी इस examination में नहीं जा रहा है, वो preparation कर रहा है, तो guys, आपके लिए batches भी start हो हैं, जरूर batches join करके, systematic way में आप अपनी classes को start करिए, पढ़िए, otherwise examination जो है, examination का level जो है, वो day by day आपको भी पता है कि बढ़ता जा रहा है, आपको एक mentor की जरूरत है, अगर आपको concept में doubt है, concept सीखना है, तो paid batches में आप proper classes ले सकते हैं, paid batches के बारे में आपको बता जाता हूं paid batches available है, jkssbj, civil engineering का, इसमें civil engineering के सारे के सारे technical subject आपको कराये जाएंगे, ये batch already start कर दिया गया है, इसी October मन्त में अभी पहला subject highway चल रहा है, in fact highway में भी आपका jkssb में जो portion है, वो पूरा का पूरा portion अभी recent, कल या परसो की classes में पूरा का पूरा कराये जाएगा, तो ये particular batch आपके लिए beneficial होगा, बहुत best batch है, join करना बड़ा ही simple है, बहुत ही minimum price में भी दिया जा रहा है, जितने भी aspirants इस वीडियो को देख रहे हैं, ज़रूर join करके अपनी classes को complete करिए, अड़ा 24-7 के application को download करो, search करो jkssbj, उसमें उपर search box में civil engineering, jkssbj, ये particular logo आपको दिखाई दे जाएगी, वो कुछ जादा होगी, price में उसमें आपको Y293, ये particular coupon code लगाने का option आएगा, जैसे इस coupon code को insert करोगा, आपको maximum discount जितना मिल सकता हो, वो मिल जाएगा, 78% का discount application पर मिल जाएगा, यहाँ पर भी लिख रखा है माने ये code, इस coupon code को apply किजिए, you will get the maximum discount और पूरी की प पूरी notes बना सकते हैं proper, और अपनी preparation journey को आसान बना सकते हैं, thank you guys, मिलते हैं आप से फिर next video में, इसी तरीके से पढ़ते रही है, और जिनको भी requirement है, जो भी बच्चे, JKSSB के लिए नहीं, other examination के लिए भी preparation कर रहे हैं, सब के लिए एक one solution तो ये civil engineering का महापैक होता है, जिसमे technical की classes तो मिलती हैं, non-technical की भी classes, पूरी की पूरी, test series और साथी साथ आपको e-books, ये चारो चीजें जो एक helping tools होती हैं preparation के लिए, वो आपको चारो चीजें मिलती हैं, जितने भी batches होंगे, जो JKSSB हुआ, SSEJE का pre plus mains का batch हुआ, जितने भी batches होंगे, तमाम batches, सारे का सारे batches के अंदर include होते हैं, जो पहले batches हो चुके है, old batches, जो upcoming batches आएंगे, वो सारे batches, सारे के सारे महा pack के अंदर include होते हैं, तो आपको search करना है civil engineering का महा pack, अगर आपकी branch civil है, mechanical है तो mechanical engineering का महा pack, electrical है तो electrical engineering का महा pack, same process है application पर जाईए, अडर 24-7 के, download करने के बाद, login करने के बाद आप search किजिए civil engineering का महा pack, join करने के लिए ये दो option होंगे, 6 month का भी होगा ये pack, 12 month का भी होगा, 2 years का भी है, तो आपको जो भी requirement है, आपको 12 month का लेना है, तो 12 month वाले पे logo पे click किजिए, नीचे लिखा होगा 12 month, अब वहाँ पे click करने के बाद, आपको payment से पहले, वही same process, coupon code apply करोगे, जैसे ही तो आपकी price घट जाएगी, discounted price में ये batch मिलेंगे, और join करने के बाद, payment के बाद, automatically आप join हो जाओगे, और सारी के सारी access आपको मिल जाएंगे, application में, जितने भी content है, videos है, सब देख सकते हो, live classes attend कर सकते हो, mobile devices से, या laptop से, किसी से भी, ठीके guys, thank you, मिलते हैं से, next class में, and once again, all the best, अच्छे से exam दीजिए, I hope, सारे के सारे बच्चे जिन्होंने महनत करी हैं, वो select होंगे, फिक है, thank you so much,